दोस्तों अगर आप भी अपने फोन के डायलर में इस तरीके से अपनी फोटो या फिर किसी की भी फोटो यहाँ पर लगाना चाते हैं तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को आपके फोन के डायल पैड में कैसी सैटिंग बताऊंगा जिस सैटिंग को यूज करके आप भी अपने फोन के डायल पैड में इस तरीके से किसी की भी फोटो लगा सकते हैं अपनी फोटो लगाना चाओ अपनी फोटो लगा सकते हैं गल्फेंट की फोटो लगाना चाओ गल्फेंट की फोटो लगा सकते हैं या फिर यहाँ पर आप जिसकी भी फोटो सेट करेंगे उसी की फोटो आपके फोन के डायल पैड में सेट हो जाएगी और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो डायल पैड हो देखने में भी काफी अच्छा लग रहा है तो इस तरीकी सैटिंग अगर आप अपने फोन मे पहले अपने फोन को लाइक नहीं किया तो आपको वीडियो को लाइक करना है चैनल को सब्सक्राइब करना है इसके वगल मैं आप सभी को घंटी को पर क्लिक करके और आप सभी को सेट कर लेना है इसके वाद आप सभी को वीडियो के कमेंट में जाके आप सभी को छोटा सा क कि बने के लिखने के टेलपेड लिख देना है iPad में photo की setting करने के लिए सबसे पहले आप सभी को वीडियो के description में एक app का link मिल जाएगा उस link के उपर click करके आप सभी को सबसे पहले अपने phone में ये वाली application को download कर लेना ठीक है अब application को जैसी आप download करेंगे तो यहाँ पर आपको click-click इस तरीके से करते रहना है और यहाँ पर आपको double tap इस तरीके से कर देना है इसके बाद आपको वापिस से click करना है और यहाँ पर आप सभी के सामने permission का option आएगा आपको ok करना है और इसको आप सभी को सबसे पहले high कर देना इसके बाद आप सभी को इसके उपर click करना allow कर देना ठीक है, यहाँ पर आपको सारी permission को यहाँ पर आपको tick कर देना इस तरीके से आपको tick करके allow कर देना है और यह वाला option भी आप सभी को on करके back चले जाना है, अब जैसी आप back आएंगे तो यहाँ पर आप सभी के सामने एक dial pad आजाएगा, जहाँ पर आपको photo वाली setting करनी है, तो simply आप सभी को dialer के उपर click करना है, और यहाँ पर आप सभी के सामने जो theme का option है, इसके उपर click कर देना है, अब इसके उपर जैसी click करेंगे तो यहाँ पर आपको background के उपर click करना है और यहाँ पर आप सभी को pick image के उपर click कर देना ठीक है तो जैसी आप pick image के उपर click करेंगे तो आपको यहाँ पर pick image के उपर द्वारा से click करना है और आपकी gallery में जो भी photo है जिस भी photo को आप set करना चाहते हैं जैसे यह वाली photo मैं आपको set करके दिखा देता हूँ तो simply आपको corp कर लेना इसके बाद आपको apply के उपर click कर देना इसके बाद आपको ok कर लेना है अब जैसी आप ok करेंगे तो आपकी जो photo है आपर dial pad में set हो चुकी होगी उसके बाद दोस्तों जब भी आप अपने dial pad को open करेंगे तो यहाँ पर यही वाली photo नजर आने वाली है तो इस तरीगे से यह जो setting है आप अपने phone के dial pad में कर सकते हैं Thank you